बिना दवा गहरी नींद लाने का घरेलू उपाय, अनिद्रा दूर करने का घरेलू उपचार, क्योर insomnia. दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में आठ ऐसे घरेलू उपचार जो कि आपके किचन में, आपके घर पे अवेलेबल होते हैं, एक दिन के भीतर भीतर भयंकर से भयंकर, पुराने से पुराने, बिल्कुल नींद ना आने की समस्या, जिसको insomnia की समस्या कहते हैं, उसको पूरी तरह से जड़ से खत्म कर देगी। सौ परसेंट गारंटेड, हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव हमारी आयुर्वेद की किताब जिसको वाग्भट ऋषि ने लिखा था अष्टांग हृदयम, उसके अनुसार मैं आपको प्रयोग बताने वाला हूं। इससे बेहतरीन नींद ना आने की समस्या से रिलेटेड इससे अच्छी वीडियो आपको यूट्यूब पे, इंटरनेट पे नहीं मिलेगी। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक अवश्य देखें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं किसी भी बीमारी से संबंधित, उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वाग्भट ऋषि ये कहते हैं कि बहुत जरूरी है ये जानना, दवाएं खाने से पहले होम रेमेडीज यानी कि घरेलू नुस्खे इस्तेमाल करने से पहले बहुत जरूरी है जानना कि नींद ना आने की समस्या का कारण क्या है, मुख्य कारण क्या है। बहुत ज्यादा चिंता करना, बहुत ज्यादा दिमाग में सोचना, एक ही कारण है, इसके अलावा कोई कारण नहीं है। इसके अलावा जिनकी उम्र 50 से ऊपर हो जाती है, नेचुरली बहुत नेचुरल बात है ये नींद कम हो जाना। छोटे बच्चे 18 घंटे सोते हैं, पेट में 24 घंटे सोते हैं, उसके बाद में जवान बच्चे 8 से 10 घंटे सोते हैं। जैसी उम्र बढ़ते रहती है, जैसी मृत्यु करीब आती है, नींद ना आने की समस्या दोस्तों कोई समस्या नहीं होती है, नेचुरल प्रोसेस होता है कि नींद कम हो जाती है, 3 से 4 से 5 घंटे हो जाती है, तो घबराए ना। लेकिन हाँ, अगर आप बहुत ज्यादा अधिक चिंता करते हैं, तनाव करते हैं, लड़ाई झगड़े घर पे होते हैं, आप बहुत ज्यादा सोचते हैं, तो ये मुख्य कारण है आपकी नींद ना आने की प्रॉब्लम का। तो उसको दूर करने के लिए आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ घरेलू उपाय बता रहा हूं। सबसे पहला उपाय है दोस्तों सरसों के तेल का। रात को सोने से पहले दोस्तों आपको अच्छे प्रकार से पैरों को धो करके, आपको पैरों को अच्छे से गर्म पानी से आपको धो लेना है। अगर सर्दी का मौसम है, ठंडी के मौसम में आप नॉर्मल पानी से नहीं धोएं, और गर्मी के मौसम में आप नॉर्मल पानी से अपने पैरों को धो सकते हैं। उसके बाद अपने पैरों के नीचे जो तलवे होते हैं, पैरों के नीचे जो तलवे होते हैं, वहां पे आपको सरसों के तेल की मालिश करनी है। दोस्तों इससे क्या होता है कि आपका जो दिमाग बहुत ज्यादा सोचता रहता है वो शांत हो जाता है। इसके अलावा बहुत जरूरी है जिनको सोचने के कारण, घर की किसी भी प्रकार की चिंता के कारण, खासकर महिलाओं को जो नींद ना आने की प्रॉब्लम होती है, उसको दूर करने के लिए ओशो डायनामिक मेडिटेशन जरूर करें। यूट्यूब पे सर्च करें कैसे करते हैं। भारत में हर शहर में, हर गांव में ओशो के सेंटर्स हैं, वहां पे जाकर के एक दिन में इसको सीखें, इसको जरूर करें सुबह उठ करके। नींद ना आने की प्रॉब्लम 100 प्रतिशत सिर्फ़ ओशो डायनामिक मेडिटेशन करने से ही खत्म हो जाएगी। दूसरा प्रयोग जो कि आप घर में बहुत आसानी से कर सकते हैं, अश्वगंधा का प्रयोग दोस्तों। दोस्तों, सर्पगंधा एक जड़ी बूटी होती है और अश्वगंधा भी एक जड़ी बूटी होती है। बहुत आसानी से पंसारी की दुकान पे आपको सर्पगंधा भी मिल जाता है और अश्वगंधा भी मिल जाता है। दोनों जड़ी बूटियाँ लेकर के आए। दोनों जड़ी बूटियों को दोस्तों आपको बराबर मात्रा में लेकर के चूर्ण बना लेना है। दोस्तों रात को सोते समय तीन से पांच ग्राम की मात्रा में अगर आप ये चूर्ण पानी के साथ में लेते हैं तो इतनी बेहतरीन, इतनी गजब की नींद आती है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। इसके अलावा अश्वगंधा, ब्राह्मी, शंखपुष्पी, शतावरी, मुलेठी, आंवला और दोस्तों साथ में अगर आप अजवाइन, ये सभी चीजों को 50-50 ग्राम की मात्रा में लेकर के चूर्ण बना लेते हैं और रात को सोने से पूर्व हल्के गुनगुने पानी के साथ ये जो पूरा आपका चूर्ण बन करके तैयार होगा, सभी जड़ी बूटियां आपको आयुर्वेदिक स्टोर पे मिल जाती हैं। इसकी दो से तीन ग्राम की मात्रा अगर आप हल्के गुनगुने पानी के साथ लेते हैं तो सौ प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट मैं आपको कह रहा हूं, नींद न आने की समस्या दूर हो जाती है। मेथी के पत्तों का जूस दोस्तों अच्छी नींद लाने के लिए बहुत अच्छा होता है। ये अगला मैं आपको प्रयोग बता रहा हूं, कोई भी आप इनमें से प्रयोग कर सकते हैं जितने मैं आज आपको इस वीडियो में बता रहा हूं। दो चम्मच दोस्तों मेथी के पत्तों का जूस और एक चम्मच शहद को अच्छी तरह से मिला करके प्रतिदिन सेवन करने से नींद न आने की समस्या दूर होती है। जिनको डायबिटीज की प्रॉब्लम है उनको शहद नहीं लेना है, दो चम्मच सिर्फ मेथी के पत्तों का जूस रात को सोते समय आपको लेना है, या फिर अगर आप चाहें तो सुबह भी ले सकते हैं, लेकिन दिन में एक बार लें। अगला प्रयोग आइए मैं आपको बताता हूं। दालचीनी का प्रयोग बहुत अच्छी नींद लाने के लिए। एक कप गर्म पानी में या फिर एक कप गर्म दूध में अगर आप आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर मिला करके लेते हैं रात को सोते समय तो बहुत अच्छी और गहरी नींद लाने में यह मदद करता है। लेकिन दोस्तों जितने भी आज मैं आपको इस वीडियो में घरेलू उपाय बता रहा हूं, खाली यह ना सोचे कि मैं ये घरेलू उपाय कर लूंगी या कर लूंगा तो मुझे नींद न आने की समस्या दूर हो जाएगी। ओशो डायनामिक मेडिटेशन अवश्य करें, क्योंकि वो चिंता को, तनाव को, ज्यादा सोचने की समस्या को दूर हंड्रेड परसेंट दो से तीन दिन के अंदर कर देता है। चालीस मिनट की ये प्रक्रिया होती है, रोज इसको करें, बहुत अच्छी होती है। अंदर से आपको खुश बनाने में मदद करेगी। जो लोग ज्यादा दुखी रहते हैं ना, उन्हीं को नींद ना आने की प्रॉब्लम होती है। तो ओशो डायनामिक मेडिटेशन खुश रखने के लिए, अंदर से शांत रखने के लिए, पीसफुल रखने के लिए बहुत ज्यादा अच्छी होती है। इसके अलावा दोस्तों नींद ना आने की समस्या में जायफल का प्रयोग मैं अब आपको बताता हूं। सोने से पहले एक कप गर्म दूध में एक चम्मच जायफल का पाउडर मिला करके पिएं। इसके अलावा गर्म दूध में एक चुटकी केसर डाल करके पीने से भी आपकी नींद ना आने की समस्या दूर होती है। दूध और शहद का दोस्तों शेक अच्छी नींद लाने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लेकिन ध्यान रखें दूध बहुत भयंकर गर्म ना होना चाहिए। इसी के बीच में आपको शहद डालना है, हल्का ठंडा होना चाहिए। अगर आपको नींद ना आने की समस्या होती है तो एक गिलास गुनगुने दूध में, ज़्यादा गर्म ना होना चाहिए, उसमें एक चम्मच शहद मिला करके पीने से भी नींद ना आने की समस्या दूर होती है। जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, उनके लिए अन्य घरेलू नुस्खे हैं। ये वाला उनके लिए जो कि अभी जवान है, जिनको डायबिटीज़ की समस्या नहीं है। जीरा दोस्तों, जिसको क्यूमिन सीड्स भी कहते हैं, उसका प्रयोग मैं आपको बताता हूं नींद न आने की समस्या को दूर करने के लिए। एक चम्मच जीरे को भूनकर पीस लेना है आपको। अब एक कप गर्म पानी में इसे मिलाना है आपको और पांच मिनट तक ढककर रख लेना है। रोजाना सोने से पहले इसको पीने से अनिद्रा में इतना गजब का लाभ मिलता है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। दोस्तों, अगला प्रयोग मैं आपको बता रहा हूं सौंफ का। फेनल सीड्स इसको अंग्रेजी में कहते हैं। इतना बेहतरीन होता है ये नींद न आने की समस्या को दूर करने के लिए जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। अनिद्रा के रोगियों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है सौंफ। क्या करना है आपको, एक गिलास पानी में एक चम्मच सौंफ डाल करके आपको उबाल लेना है। दिन में दो बार पीने से दोस्तों नींद ना आने की समस्या में बहुत ज्यादा गजब का लाभ मिलता है। भोजन अच्छा लें, सुबह उठ करके एक्सरसाइज करें, प्राणायाम खासकर दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है। भस्त्रिका प्राणायाम और अनुलोम विलोम प्राणायाम और नाड़ी शोधन प्राणायाम, नाड़ी शुद्धि भी कहते हैं उसको, ये तीनों प्राणायाम दिमाग को शांत रखने के लिए, विचारों को कम करने के लिए, ज्यादा सोचने को बंद करने के लिए और साथ में चिंता और तनाव को पूरी तरह से मुक्त करने के लिए बहुत ज्यादा अच्छे होते हैं और जरूरी भी हैं। घरेलू नुस्खे आप करेंगे और जो मैंने आपको डायनामिक मेडिटेशन ओशो की करने को कहा वो आप नहीं करेंगे। मैंने जो आपको प्राणायाम जैसे कि भस्त्रिका और साथ में नाड़ी शोधन करने को कहा, अगर आप वो नहीं करेंगे, एक भी घरेलू नुस्खा आप पे काम नहीं करेगा। तो इन चीजों का ध्यान रखें। सबसे पहली चीज जो 90 से पचानवे प्रतिशत तक आपकी अनिद्रा को दूर करती है वो है दोस्तों डायनामिक मेडिटेशन। मुझे उम्मीद है नींद न आने की समस्या से संबंधित आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।